तो कल मैच होने वाला है India versus South Africa C second T twenty. और जैसा कि तुम लोग जानते हो कि पहला जो टी ट्वेंटी था वो बारिश के कारण हो नहीं पाया था, तो कल जो है वो सेकेंड टी ट्वेंटी है। और इस वीडियो में मैं तुम लोगों के साथ बात करूंगा पिच रिपोर्ट के बारे में और साथ ही साथ प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करेंगे और, और कौन सी आपकी कॉम्बिनेशन होनी चाहिए अगर आप स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग में अपनी टीम आजमा रहे हैं, ठीक है। तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ मैं तुम लोग को ये बताना चाहूँगा, जो पिच है ना वो स्लो है, तो जो स्पिनर्स को जो है काफ़ी यहाँ मदद मिलने वाली है और जो स्कोरिंग रेट है वो कम रहता है, 130 140 यहाँ का एवरेज स्कोर है। और इस ग्राउंड पे, हाँ पहले तो ग्राउंड के बारे में बताना चाहूँगा, ठीक है। ये पोर्ट जो है वो एलिजाबेथ का जो है ना वो ग्राउंड है, ठीक है। वहाँ पे, यहाँ पे मैच खेला जाएगा। और आपका जो है वो आठ मैच हुए हैं टोटल यहाँ पे। तो जो चार, जिसने पहले बैटिंग करी है चार बार वो जीती है, और जिसने सेकंड टाइम बैटिंग करी है वो चार बार जीती है। तो कहने का मतलब ये है, as a, as a, as a captain अगर मैं टॉस जीतूंगा तो मैं डेफिनेटली यहाँ पे बॉलिंग करना चाहूँगा और जल्द से जल्द अपोनेंट को आउट करके एक स्मॉल टारगेट को मैं अचीव करना चाहूँगा। तो जो भी कप्तान होगा वो पहले आपके जो है वो बॉलिंग ज़रूर करना चाहेगा। तो ऐसे में जो स्पिनर्स की अहमियत है वो बढ़ जाती है। जैसे मैंने बोला स्लो ट्रैक है, स्पिनर्स बहुत अहम रोल अदा करने वाले हैं। तो मैं बात करना चाहूँगा कि भाई जो टीम कॉम्बिनेशन है वो गिल रहेंगे, गायकवाड़ रहेंगे, ठीक है। गायकवाड़ और जायसवाल में जो है वो थोड़ी सी टक्कर होगी प्लेस को लेके, क्योंकि अगर टीम मैनेजमेंट कहेगा नहीं भाई यहाँ पे लेफ्ट एंड राइट कॉम्बिनेशन होगा तब जायसवाल खिलाया जाएगा। हालांकि गायकवाड़ को खिलाना चाहिए क्योंकि इनकी फॉर्म अच्छी है। अय्यर वाइस कैप्टन है तो हटाने कोई सवाल नहीं होता, अय्यर आएंगे नंबर तीन पे। फिर स्काई है, फिर रिंकू सिंह है आपके, जितेश शर्मा है आपके wicket keeper, Ravindra Jadeja vice captain, Kuldeep Yadav या रवि बिश्नोई में से कोई एक खेलेगा। तो अगर मैं अपनी चॉइस बोलूँ या फिर टीम मैनेजमेंट की, तो रवि बिश्नोई के साथ जाना चाहिए। इसका रीज़न मैं बताऊंगा कि रवि बिश्नोई के साथ क्यों जाना चाहिए और कल के जो स्टार होने वाले हैं वो रवि बिश्नोई होने वाले हैं। मैं रीज़न बताऊंगा क्यों, ठीक है। तो अर्शदीप सिंह भी खेलेंगे, मोहम्मद सिराज भी खेलेंगे, मुकेश कुमार भी खेलेंगे, ठीक है। अब बात कर लेते हैं अफ्रीका की। तो एडम मार्करम जो है वो कप्तान रहने वाले हैं, मैथ्यू ब्रिडविक खेलेंगे, Donovan Ferreira, Heinrich Klaasen, Reeza Hendricks, David Miller, Marco Jansen, Tabraiz Shamsi, Keshav Maharaj, Lizaad Williams and Gerald Coetzee, ठीक है। तो ये सब कॉम्बिनेशन होने वाला है साउथ अफ्रीका की तरफ से। अब बात कर लेते हैं कि आप अगर ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग में अपनी टीम ट्राई कर रहे हैं तो किसको ट्राई करना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं स्मॉल लीग की। देखिए स्मॉल लीग में अगर ईशान किशन अगर खेलेंगे तब उनको आप जगह दे सकते हैं, क्योंकि नंबर एक पे आएंगे वो खेलने के लिए और उनके पास ज़्यादा चांसेस होगा कि वो ज़्यादा बॉलें खेलें। लेकिन अगर वो नहीं खेलते हैं तो आपको हेनरी क्लासन को यहाँ पे शामिल करना पड़ेगा। आ, हेनरी क्लासन को आप यहाँ पे शामिल करिए, ठीक है, क्योंकि हेनरी क्लासन जो है वो आपके बल्लेबाज तो ही है, साथ साथ विकेट कीपर भी हैं और शुरुआत में आते हैं बल्लेबाजी करने के लिए, तो हेनरी क्लासन आपके लिए चॉइस हो जाएंगे, ठीक है। तो आप इनको जो है वो स्मॉल लीग में भी आप ट्राई कर सकते हैं और आप इनको जो है ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। बल्लेबाजी की बात कर लेते हैं तो मुझे ऐसा लग रहा है कि ऋतुराज गायकवाड़ जो है वो अच्छी इनिंग खेलेंगे, क्योंकि वो लेफ्ट आर्मर मार्को यानसन को भी अच्छी तरह से खेल सकते हैं और जो है आपके फास्टेस्ट बॉलर्स को भी आराम से खेलते हैं। और हमने देखा है कि पिछली सीरीज में बहुत संभल करके वो खेल रहे थे, तो अपने विकेट पे वैल्यू रख रहा है और कहीं ना कहीं उनके दिमाग में चल रहा होगा 2024 का वर्ल्ड कप। तो अब जब उनके पास ये सीरीज जो है वो सेकंड लास्ट सीरीज है, फिर आप जानते हैं अफगानिस्तान की सीरीज शुरू हो जाएगी, तो ज़्यादा कुछ है नहीं प्रूफ करने के लिए। तो मेरे ख्याल से अगर ऋतुराज गायकवाड़ को मौका मिलेगा, डेफिनेटली मौका मिलेगा, तो उसमें वो अच्छे रन बनाने की कोशिश करेंगे। गिल पे मैं इतनी जल्दी भरोसा नहीं करूंगा, गिल जो है वो अक्सर मार्को यानसन पे वो फंसते हैं, ठीक है, लेकिन अपने विकेट की वैल्यू नहीं करते। हालांकि शुरुआत में आते हैं, मौके बहुत होते हैं इनके पास, लेकिन मैं अपनी टीम में नहीं लूंगा इनको। तो ऋतुराज गायकवाड़ हो जाएंगे मेरी तरफ से। श्रेयस अय्यर जो है बहुत अच्छी चॉइस है मेरे लिए, ठीक है, मैं वो लूंगा। और सूर्य कुमार यादव के साथ मैं नहीं जाऊंगा, उसका रीज़न ये है कि स्लो ट्रैक है, स्पिनर्स को ज़्यादा मदद मिलने वाली है और इनको शायद कहीं ना कहीं साउथ अफ्रीकन से रीड कर चुके हैं कि कैसे इनको बॉलिंग करवानी है, इसलिए मैं सूर्य कुमार यादव के साथ नहीं जाऊंगा। हालांकि आप लोग सोच रहे होंगे कि यार इतना बढ़िया प्लेयर आपको उसके साथ जाना चाहिए, लेकिन आ, मैं शायद ना जाऊं उनके साथ, ठीक है। इसकी जगह मैं रीजा हेंड्रिक्स को रखूंगा, ठीक है, क्योंकि ये नंबर एक पे आएंगे खेलने के लिए और बहुत ज़बरदस्त प्लेयर है रीजा हेंड्रिक्स की, ठीक है। अब बात कर लेते हैं ऑलराउंडर सेक्शन की। तो ऑलराउंडर सेक्शन में जो है वो मैं यहाँ पे लेना चाहूँगा आपके रविंद्र जडेजा को। रीज़न एक तो सिंपल सी बात है कि भाई एक तो भी आपकी स्पिनर है, ठीक है, और दूसरा है कि ये आपके बैट्समैन भी हैं, तो यहाँ बैटिंग का मौका भी मिलेगा इनको, ठीक है। फिर आपके हो जाते हैं एडन मार्करम, ठीक है, जो इनके कप्तान हैं और शुरुआत में आते भी हैं बल्लेबाजी करने के और साथ साथ ऑफ स्पिन भी करते हैं, तो आप हमारे पास ये मौका रहेगा कि ये अगर विकेट निकालते हैं तो वहाँ से पॉइंट मिलेगा, रन तो ये बनाएंगे, ठीक है। और साथ ही साथ जो है इनकी होम कंट्री में खेल रहे हैं तो बहुत एडेड एडवांटेज है, ठीक है। और मैं यहाँ पे लेना चाहूँगा एक और आपके ऑलराउंडर को, और वो ऑलराउंडर होगा, चाहे तो आप ले सकते हैं मार्को यानसन को, ठीक है, it's up to you, चाहे आप मार्को यानसन को ले सकते हैं यहाँ पे, और चाहे तो आप आपके रविंद्र जडेजा और आपके एडन मार्करम से ही जा सकते हैं। मार्को यानसन अगर आपको आपको लगता है कि भाई कि इसको लेना चाहिए, ये विकेट निकाल सकता है, लेफ्ट आर्मर है, शुरुआत में आके परेशान कर सकता है अगर गिल वगैरह का विकेट लेगा, ठीक है, अगर आपको समझ में आ रहा है तो आप लीजिए, अदरवाइज मत लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। बात कर लेते हैं बॉलिंग की। तो देखिए बॉलिंग में जैसे मैंने बोला था रवि बिश्नोई को ज़रूर लीजिएगा, और मुझे ऐसा लगता है कि रवि बिश्नोई कल के मैच में स्टार हो सकते हैं। रीजन अब मैं बता देता हूँ रीजन क्यों। रीजन ये है कि देखिए क्या है कि इनकी टीम को अगर आप नजर डालिए साउथ अफ्रीका की टीम पे, जिनको नेट्स में ही खेलते होंगे, उसमें कोई इनके पास लेग ब्रेक बॉलर नहीं है। अब आप बोलेंगे तबरेज शम्सी तो है, लेकिन तबरेज शम्सी जो है वो लेफ्ट आर्मर है, लेफ्ट आर्म वो करता है चाइना मैन है, और केशव महाराज जो है वो ऑफ स्पिनर है, लेकिन उनकी टीम में कोई ऐसा नहीं है नेट्स में जो उनको उस तरह से बॉलिंग करता हो जो क्वालिटी रवि बिश्नोई की है। तो रवि बिश्नोई मुझे ऐसा लगता है कल सरप्राइज कर सकते हैं, हो सकता है कल इनको तीन चार विकेट मिल जाए, तो आप इनको कैप्टन और वाइस कैप्टन के रूप में भी चुन सकते हैं अपनी टीम में, whether you are creating big league और स्मॉल लीग, ठीक है। चलिए मोहम्मद सिराज को आप रख लीजिएगा। मोहम्मद सिराज जो है पिटते ज़रूर हैं, लेकिन आपको विकेट निकाल के दे देते हैं, बाद में और घातक साबित होते हैं और शुरुआत में जो है वो विकेट लेकर के टीम की जो है कमर तोड़ने का काम करते हैं, तो बहुत ज़बरदस्त पिक होने वाले हैं ये, तो मोहम्मद सिराज को आप ले लीजिएगा, ठीक है। अर्शदीप सिंह भी शुरुआत में अगर इंडिया बॉलिंग कर रही है तो अर्शदीप सिंह को आप ज़रूर लीजिएगा, और आप चाहें तो इनको कुछ वाइस कैप्टन वगैरह भी बना सकते हैं। आपने देखा होगा शुरुआत में जब ये पहले बल्लेबाजी करती है इंडिया की टीम, तो उसमें काफ़ी बार इन्होंने चौंकाया है अपने अपोनेंट को, दो या तीन विकेट ले लेते हैं शुरुआत में। सेकेंड इनिंग में चाहे तो ना लें, सेकेंड इनिंग में आप मुकेश कुमार को आप ट्राई कर सकते हैं इनकी जगह, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि साउथ अफ्रीका की तरफ से आप कोटजे को ज़रूर लीजिएगा, ठीक है। कोटजे को यहाँ लीजिएगा क्योंकि कोटजे जो है वो ज़बरदस्त तेज़ बॉलिंग करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप अर्शदीप और मुकेश में से किसी को नहीं लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे लिजर्ड विलियम्स को ले सकते हैं, क्योंकि उन्होंने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अच्छा प्रदर्शन किया था, तो यहाँ पे भी अच्छा प्रदर्शन करने की उम्मीद है, ठीक है। और अगर आपको कोटजे को नहीं लेना है और स्पिन के साथ जाना चाहते हैं तो आप जो है वो तबरेज शम्सी को भी ट्राई कर सकते हैं, ठीक है, तबरेज शम्सी को भी ट्राई कर सकते हैं। और मान लीजिए कि आप जो है वो मोहम्मद सिराज के साथ भी नहीं जाना चाहते तो केशव महाराज को भी यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। तो ये रहेगी सारी कॉम्बिनेशन। और ये जो है आपके स्पिनर्स को जैसे मैंने बोला हुआ है, आप स्पिनर्स को जो है ट्राई करके कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। और बल्लेबाजों पे इतना भरोसा नहीं क्योंकि रन कम बनते हैं, हाई स्कोरिंग ग्राउंड है नहीं, यहाँ पे लो स्कोर रहेगा। ऐसे में बल्ले जो गेंदबाज है वो आपको विकेट दिलाएंगे, वहां पे आपके फैंटेसी के जो है वो पॉइंट्स बनेंगे। तो ये है सारा मामला, लो स्कोरिंग मैच होने वाला है, टीम जो टॉस जीतेगी वो बल्लेबाजी करेगी और जल्दी से जल्दी आउट करना चाहेगी अपोनेंट को, और लो स्कोरिंग मैच होगा जैसे मैंने बोला, लेकिन इंपॉर्टेंट रोल जो है वो जो स्पिनर जो है अदा करने वाले हैं। तो ये थी पूरी अब तक की वीडियो, ठीक है। तो और जो बाकी जो फाइनल इलेवन होगी और जो फाइनल मेरी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की टीम होगी वो मैं टेलीग्राम पे बता दूंगा आप लोगों को। टेलीग्राम का ऑप्शन मैं डिस्क्रिप्शन में है, आप चाहें तो हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे आपको मैं मैच से पहले टीम बता दूंगा जो स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग में आप यूज़ कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, thank you for watching.